तो आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Stocks Education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं आपके लिए Stock market से डेली अपडेट लाता रहता हूँ, सो प्लीज़ सब्सक्राइब इस चैनल। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको डेली अपडेट्स मिलता रहे। तो चलिए देख लेते हैं दोस्तों आज के अपने stocks के बारे में। दोस्तों, अपने पहले स्टॉक की बात कर लेते हैं और साथ के साथ देखेंगे उनका फंडामेंटल प्लस टेक्निकल व्यू, ताकि हमें क्लियर हो जाए कि उस शेयर में हमें अभी Invest करना चाहिए कि नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि मजेस्को वाला हाल हो जाए कि वो शेयर बहुत ज़्यादा करेक्ट हो, उसके बाद अपर सर्किट पे ही लगना स्टार्ट हो जाए और वो शेयर किसी को खरीदने पे भी ना मिले। तो चलिए देख लेते हैं। पहला हमारा जो स्टॉक है वो है जंप नेटवर्क। अगर इनके फंडामेंटल की बात करें तो मार्केट कैप की बात करें तो एक सौ पच्चीस करोड़ का मार्केट कैप है, जबकि अगर बात करें इनके फिफ्टी टू वीक हाई की तो ये शेयर एक सौ छः रुपये तक गया था। फिफ्टी टू वीक लो की बात करें तो बारह रुपये पचास पैसे का फिफ्टी टू वीक लो है, यानी दोनों को कंपेयर करेंगे तो आपको बहुत भारी गिरावट देखने को मिल जाएगा इस शेयर में। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं। अगर इनके पी की बात करें तो आप देखेंगे थ्री पॉइंट जीरो सिक्स पे मिल रहा है, जबकि इंडस्ट्री पी की बात करें तो तेईस दशमलव एक के पी पे मिल रहा है। दोनों को कंपेयर करेंगे तो ये शेयर आपको बहुत ही सस्ते में मिल रहा है पी के अकॉर्डिंग। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं ताकि हमें और ज़्यादा क्लियर हो सके। दोस्तों, अगर इनके डिविडेंड यील्ड की बात करें तो ये शेयर काफ़ी अच्छा खासा आपको डिविडेंड भी पेड करता है। वन पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट का इनका डिविडेंड यील्ड रहा है, जबकि फेस वैल्यू की बात करें तो पाँच रुपये का फेस वैल्यू है। दोस्तों, अगर आर ओ ई की बात करें तो आप देखेंगे six point two five percent का है। आर ओ सी ई की बात करें ट्वेंटी नाइन पॉइंट फोर परसेंट का रहा है। डेप्ट की बात करते हैं तो सेवेंटी नाइन पॉइंट फोर करोड़ रुपए इनके ऊपर डेप्ट है, जबकि कैश की बात करें तो आप देखेंगे माइनस में ये डिटेल शो कर रहा है, minus twenty seven point eight crore rupees. तो देख लेते हैं और डिटेल ताकि हमें ज़्यादा और क्लियर हो सके। तो दोस्तों, अगर सी ए जी आर यानी कि इनके कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ की बात करें तो आप देखेंगे दस सालों में डिटेल नहीं अवेलेबल है, लेकिन अगर पाँच साल की बात करते हैं तो फिफ्टी सिक्स परसेंट की तेज़ी से ये शेयर ग्रोथ कर रहा है। जबकि अगर बात करते हैं हम तीन सालों की तो आप देखेंगे दो सौ चालीस परसेंट के स्पीड से। वहीं टी टी एम की बात करें यानी ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ की बात करें तो आठ सौ तिहत्तर परसेंट की ग्रोथ देखने को मिला है इस शेयर में। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं ताकि हमें और ज़्यादा क्लियर हो सके। हालांकि अभी तक डेटा तो काफ़ी अच्छा देखने को मिला, हाँ डेप्ट में थोड़ा ये शेयर इस शेयर में मुझे डेप्ट थोड़ा ज़्यादा लगा क्योंकि बाकी डिटेल तो काफ़ी अच्छा है लेकिन डेप्ट काफ़ी ज़्यादा लगा। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं ताकि हमें ज़्यादा और ज़्यादा क्लियर हो सके कि इस शेयर में Invest करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। दिसंबर दो हज़ार सत्रह में अगर देखेंगे तो वन पॉइंट एट फोर प्रमोटर्स के पास होल्डिंग था और करंट में भी वही है, यानी कि होल्डिंग तो उन्होंने नहीं कम की हुई है लेकिन इनके पास होल्डिंग ही नाम मात्र का है वन पॉइंट एट फोर, मतलब कुछ नहीं। तो चलिए देख लेते हैं और डिटेल। अगर एफ आई आईज़ की बात करें तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव था उस टाइम दिसंबर दो हज़ार सत्रह में। अगर अभी की बात करें तो टू पॉइंट फोर फाइव, यानी कि एफ आई आईज़ ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया हुआ है, वो काफ़ी बुलिश लगे हैं इस शेयर को लेकर। डी I eyes की बात करें तो उस टाइम उनके पास बिल्कुल भी होल्डिंग नहीं था। इस टाइम की बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट, यानी कि उन्होंने भी अपनी होल्डिंग कुछ ना कुछ तो बढ़ाई ही है। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं। तो दोस्तों, अगर इनके रिटर्न की बात करें तो आप रिटर्न देखेंगे बहुत ही बुरा हाल है रिटर्न का, यानी कि कंपनी रिटर्न तो हमेशा से नेगेटिव ही देती आ रही है। आप देखेंगे एक दिन, पाँच दिन, दो साल, चार साल, तो आपको नेगेटिव में ही देखने को मिलेगा, जबकि पाँच साल और दस साल में देखेंगे तो बहुत ही मामूली सा, यानी कि आप इस शेयर्स में Invest नहीं करना पसंद करेंगे, क्योंकि ये दस साल में सिर्फ नौ परसेंट दस परसेंट का रिटर्न कुछ नहीं है। यहाँ तो पर डे कंपनियाँ दे दे रही हैं नौ दस परसेंट तक का रिटर्न। तो दोस्तों हाल तो बड़ा बुरा है रिटर्न के अकॉर्डिंग। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं। अगर इनके बात करें रेवेन्यू और, तो आप देखेंगे रेवेन्यू इनका कभी कम होता है तो कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है सडन में। अगर वहीं प्रॉफिट की बात करें तो देखेंगे 2017 में 0.11 करोड़ का प्रॉफिट इन्हें हो रहा था। अगर 2018 की बात करें तो 0.29 करोड़, अगर वही बात करें 2019 की 1.64 करोड़, अगर बात करें 2020 की तो आप देखेंगे इन्हें काफ़ी बड़ा लॉस हुआ है, यानी जितना इन्होंने प्रॉफिट जनरेट नहीं किया तो उससे कहीं ज़्यादा इन्हें लॉस हुआ है, 113 करोड़ से भी ज़्यादा की लॉस हुआ है। प्रॉफिट तो काफ़ी अच्छा खासा बढ़ रहा था, लेकिन आज सडन में 2020 में बहुत बुरा हाल हो चुका है। तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं। अगर कंपेयर करें इनके पीयर्स से, यानी कि इनका जो मार्केट लीडर है, तो दोस्तों सन टीवी से कंपेयर करके देख लेते हैं। तो आप देखेंगे पहले स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छा चला था, ये शेयर आपको बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न दे रहा था, लेकिन सडन में इसमें काफ़ी भारी गिरावट आई और ये शेयर एकदम से ज़मीन पर आ चुका है। तो आगे देख लेते हैं कि और डिटेल, ताकि हमें क्लियर हो सके कि हमको Invest करना चाहिए कि नहीं। शायद आप लोगों से बहुत लोग समझ भी चुके होंगे कि इस शेयर में Invest करना सही होगा या फिर बेकार होगा। तो देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर इनके आज के डिटेल की बात करें तो आप देखेंगे ये शेयर आज दो परसेंट के डाउन पे था, बारह दशमलव पच्चीस यानी बारह रुपये पच्चीस पैसे भी इस टाइम ये शेयर आपको देखने को मिल जाएगा। और आज इसने अपना नया फिफ्टी टू वीक लो भी लगाया है। तो दोस्तों अगर इनके फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो एक सौ पाँच रुपये नब्बे पैसे जो कि इक्कीस अगस्त को इस शेयर ने लगाया था। अगर इनके डिलीवरी की बात करें तो आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है, यानी कि जो भी आज ट्रेडिंग हुआ पूरा का पूरा डिलीवरी बेस पे लोग बुलिश लग रहे हैं शेयर को लेकर, क्योंकि दोस्तों कोई भी हंड्रेड रुपीज़ वाला शेयर अगर आपको बारह रुपये मिलने लगे तो लोग थोड़ा सा लालची हो जाते हैं, लेकिन वो वैल्यूएशन पे ध्यान नहीं देते हैं कि क्या उस शेयर में ग्रोथ भी है कि या फिर अभी बारह रुपये के शेयर खरीदे जा रहे हैं। तो देख लेते हैं। तो दोस्तों सबको यही लग रहा है कि येस बैंक वाला हाल होगा, चार सौ वाला शेयर आपको पाँच रुपये दस रुपये में आके मिल रहा था, लोग खूब खरीदते हैं, वो शेयर फिर से बीस रुपये तक जा रहा है, लेकिन हर किसी के पीछे एस बी आई का हाथ नहीं होता। तो देख लेते हैं क्या डिटेल हो सकता है। तो दोस्तों डिटेल की बात करें तो कुछ खास डिटेल नहीं है, क्योंकि जिस हिसाब से इसमें गिरावट है मुझे लगता है इस शेयर से दूर रहना आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है, क्योंकि दोस्तों ऐसे शेयर्स में Invest करने का कुछ फ्यूचर नहीं होगा, और अगर फ्यूचर होता भी है तो ऑपरेटर से ही इस शेयर को प्ले करके ऊपर ले जाएंगे, नीचे ले जाएंगे, ये ऊपर जाएगा फिर दस परसेंट बीस परसेंट ऊपर जाएगा, फिर पाँच दस परसेंट नीचे आएगा, ऐसे ही चलता रहेगा। तो मेरे ख्याल से इसी वैल्यूएशन पे आप अच्छे stocks को पकड़ें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो चलिए अपने नेक्स्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं। पिछले स्टॉक को हमने देखा उसका फंडामेंटली उतना ज़्यादा वीक नहीं था जितना उसमें गिरावट आई है, और टेक्निकली बहुत ज़्यादा वीक है। मेरे ख्याल से उस शेयर से दूर रहना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि उसका कोई फ्यूचर अभी तो नहीं दिख रहा है, लेकिन आगे चल के अगर फ्यूचर दिखता है तो अब Invest किया जा सकता है। तो चलिए अपने नेक्स्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं। दोस्तों Praveg कम्युनिकेशन, अगर इस शेयर की बात करें तो इसका टेक्निकल व्यू देख लेते हैं क्या होता है। तो दोस्तों ये शेयर भी कंटिन्यूसली काफ़ी ऊपर गया, उसके बाद ही जहाँ से गिरावट आई और ऊपर जाने के बाद करेक्शन आना भी ज़रूरी था क्योंकि ये शेयर ओवरबॉट हो चुका था, तो इसमें करेक्शन आया। तो इसमें और कितना करेक्शन आ सकता है उसकी बात कर लेते हैं। मुझे लगता है कि ये नॉर्मली जिस लेवल पर आता है वहाँ तक आएगा, यानी कि ये शेयर पहले सपोर्ट की बात कर लेते हैं, 48 का इनका पहला सपोर्ट रहेगा। अगर यहाँ से भी गिरता है तो 48 का रहेगा, उसके बाद आपको देखने को मिलेगा 42 का नेक्स्ट सपोर्ट। तो दोस्तों इन सपोर्ट्स को आप अपना स्टॉप लॉस मानकर उसके उस तब उसे प्ले कर सकते हैं। अगर आप इस शेयर को काफ़ी ऊपर बाइंग किए हैं, यानी कि आप काफ़ी ज़्यादा लॉस में चल रहे हैं, तो मुझे लगता है कि अभी इस शेयर में आप होल्ड करना चाहिए। कम से कम 45 के आप सब स्टॉप लॉस लगाकर प्ले कर सकते हैं। अगर ये शेयर उसके नीचे आता है तो मुझे लगता है कि आपको और ज़्यादा लॉस नहीं लेना चाहिए, इस शेयर से एग्जिट कर देना चाहिए। अगर ये शेयर उसके भी नीचे आता है तो इसमें भारी गिरावट आ सकती है, ये शेयर फिर 35 के आसपास भी जा सकता है। लेकिन अगर ये 45 के आसपास, यानी पहले 48 का हमने पहला सपोर्ट लिया, अगर जो काफ़ी ऊपर खरीद चुका है और उसको थोड़ा सा ज़्यादा लॉस हो रहा है, उसके लिए 45 का स्टॉप लॉस हो सकता है। यानी कि थोड़ा सा आपको स्टॉप लॉस बड़ा रखना पड़ेगा, इसलिए क्योंकि आपने ऑलरेडी आप लॉस में चले, अगर आप करीबी एकदम स्टॉप लॉस रखेंगे तो वो जल्दी हिट हो जाएगा और आपको बड़ा लॉस हो सकता है। इसीलिए आपको 45 का अपना स्टॉप लॉस रखना चाहिए। और नेक्स्ट हमारा जो स्टॉप लॉस है वो 42 का रहेगा। तो दोस्तों अगर 45 के आसपास सपोर्ट लेकर ये शेयर से बाउंस बैक करता है तो ये शेयर पहले 53 का पहला टारगेट तोड़ेगा, उसके बाद 58 का इनका नेक्स्ट टारगेट हो सकता है अगर यहाँ से बाउंस बैक करता है। हालांकि ये अपने सपोर्ट के जस्ट पास में ही खड़ा है, तो मुझे लगता है सपोर्ट लेकर बाउंस बैक कर सकता है, क्योंकि लेकिन इसमें अभी थोड़ी सी और करेक्शन ज़रूरी है और ये शेयर थोड़ा सा करेक्ट हो सकता है, यानी 48 के आसपास ये शेयर आ सकता है और वहाँ से अगर बाउंस बैक करता है तो फिर से इसमें तेज़ी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.